आज हम बिल्कुल मलाईदार, बिल्कुल गाढ़ा दही जमाने का आपको पूरा तरीका बताएँगे। आप इसके लिए फुल क्रीम दूध लें या आप टोन मिल्क लें, कोई सा भी लें, तब भी हमारा दही बिल्कुल परफेक्ट जमकर तैयार होगा। आप किसी भी तरीके से उल्टा सीधा करेंगे तो भी बिल्कुल गिरेगा नहीं। आप तो पता लगेगा जब हम इसकी पूरी रेसिपी बताएँगे कि किस तरीके से हमने जमाया है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आपको मैं इसके साथ ही कुछ दही जमाने की ट्रिक भी बताऊंगी और साथ ही मैं जैसलमेर की जो लस्सी है राजस्थान में वो किस तरीके से बनाई जाती है तो वो भी मैं आपको पूरा बताऊंगी। वीडियो को आप फुल वॉच कीजिएगा तभी आपको ये सब कुछ पता लगेगा। तो चलिए हम देर न करते हुए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। एक सबसे पहले हम गैस के ऊपर भारी तले की कढ़ाई रखेंगे। भारी तले का बर्तन होना चाहिए, कोई सा भी हो, उसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे जिससे जो हमारा दूध है वो बिल्कुल नीचे तले में चिपकेगा नहीं। अब इसमें हम एक लीटर फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहें तो टोन मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन दूध हमारा थैली का ही होना चाहिए या फिर गाढ़ा अच्छा दूध होना चाहिए, वरना हम जैसे पानी वाला फेरी से वालों से ले लेते हैं वो दूध नहीं होना चाहिए। तो इसको हम देखिए सबसे पहले गर्म करने रख देते हैं और इस तरीके से हम बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे। जो तले में अगर लग गया तो हमारे दूध में स्मेल आ जाएगी। तो इसको हम थोड़ा बीच-बीच में चलाते हुए बॉईल कर लेते हैं। दही जमाने के लिए सबसे पहली ट्रिक होती है कि दूध कभी भी कच्चा नहीं जमाना चाहिए। दूध को हमेशा बॉईल करके ही जमाना चाहिए। जब अच्छे से हमारा दूध बॉईल हो जाएगा कुछ देर, तभी हम इसका दही जमाएंगे। तो देखिए इसको हमें चलाते हुए कुछ देर हो गई है, दूध में भी देखिए उबाली आ गई है। दूध को हम कम से कम आठ से दस मिनट तक इसी तरीके से बॉईल कर लेंगे। जो हमने इसमें पानी डाला है और दूध में अगर जो पानी होगा थोड़ा सा वो हमारा ख़त्म हो जाएगा, तभी हमारा दही अच्छे से जमेगा। तो देखिए हमने इसे अच्छे से पाँच से दस मिनट के बीच बॉईल कर लिया है और दूध की क्वांटिटी भी थोड़ी सी कम हो गई है। दूध को उबालते समय कढ़ाई में जो आसपास थोड़ी मलाई सी जम गई है उसको भी हम खरोंचते हुए इसी में मिक्स कर लेंगे। और अब हम देखिए दूध को हमने गर्म तो करा था, लेकिन अब इसे ठंडा करना भी उतना ही ज़रूरी है जितना ज़रूरी इसे गर्म करना था। तो इसको हम हिला हुए जल्दी से ठंडा कर लेंगे। अगर आपके पास समय है तो आप रख दीजिए, आराम से ठंडा हो जाएगा। तो मैं इसको हिलाते हुए ठंडा कर लेती हूँ। और इस दूध को हमें इतना ठंडा करना है कि जब हम इसमें फिंगर डालेंगे तो हम कम से तीस सेकंड तक इसी तरीके से दूध रख सकें। इतना गर्म होना चाहिए, बिल्कुल ठंडा भी नहीं होना चाहिए और बहुत गर्म भी नहीं होना चाहिए।
अब देखिए, जो हम दही लेंगे वो थोड़ा गाढ़ा लेंगे, बहुत खट्टा दही नहीं लेंगे। और हमने एक से डेढ़ चम्मच दही लिया है, इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे, जिससे ये पूरा दही एक सा हो जाएगा। और दही जब एक सा हो जाएगा तो इसमें से एक से डेढ़ चम्मच दही लेंगे और जिस बर्तन में हमें जमाना है उस बर्तन में हम एक से डेढ़ चम्मच दही डाल देंगे। तो देखिए, मैंने इसके लिए चीनी मिट्टी का बर्तन लिया है। बर्तन आप इसके लिए कोई सा भी ले सकते हैं जो आप लेना चाहते हैं। तो देखिए, इसको हम इस तरीके से चारों तरफ दही को इसमें लगा देंगे। इससे जो दही है वो बहुत जल्दी और बहुत अच्छा जमता है। अब दूध देखिए जो हमारे पास है वो इसमें हम इसको थोड़ा ऊपर से डालेंगे। जो इसमें जो झाग आता है उससे हमारा दही बहुत अच्छा जमकर तैयार होता है और झाग जो होता है वो दही जमने में काफ़ी हद तक मदद करता है। तो देखिए, इसको हमने बर्तन को पूरा भर लिया है। अब इसे हम किसी भी चीज़ से ढक कर रख सकते हैं, प्लेट से रख सकते हैं या फॉल पेपर रख से रख सकते हैं। दो से तीन घंटे हम रख देंगे। अब देखिए, स्टील के बर्तन में भी हम इसी तरीके से दही को जमाएंगे। दोनों का तरीका जो है बिल्कुल जमाने का सेम है। इसको भी हम दो से तीन घंटे के लिए कहीं पर एक सी जगह पर रख देते हैं। दो से तीन घंटे बाद हम दही को चेक करेंगे। देखिए, दही हमारा अच्छे से जम गया है। थोड़ा सा हम इसे देखिए इस तरीके से करेंगे तो दही अभी अच्छे से लेकिन सेट नहीं हुआ है। तो इसको हम एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं, जिससे जो दही हमारा है वो अच्छे से सेट हो जाएगा। इसी तरीके से हम स्टील के बर्तन का भी देखते हैं दही। तो देखिए, ये भी हमारा दही जो है हमने हिलाकर देखा है, अच्छे से जम गया है। और इसको भी हम एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने रख देते हैं। देखिए, हमने फ्रिज में दही रख दिया था, दही हमारा सेट हो गया है। तो देखिए कितना गाढ़ा दही है, आप देख सकते हैं दही हमारा इसमें से गिर नहीं रहा है और आप हाथ लगाकर भी चेक कर सकते हैं। दही बहुत अच्छा जमकर तैयार हुआ है और सेट हो गया है। इसी तरीके से हम अपना मटकी वाला दही भी देखते हैं, ये भी बहुत अच्छा जमकर तैयार हुआ है। इसको देखिए हम पूरा पलट कर भी दिखाते हैं कि दही हमारा इसमें से बिल्कुल भी गिर नहीं रहा है। इसको आप एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार इस तरीके से उल्टा कर सकते हैं, दही हमारा बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। तो देखिए हमारा दही कितना अच्छा एकदम गाढ़ा जमकर तैयार हुआ है। जब इस तरीके का गर्मी में हमें दही खाने को मिल जाए मलाईदार, तो फिर बात ही क्या है। तो ये जब खाते हैं तो इसका टेस्ट ही बहुत अच्छा आता है। तो एक बार इस तरीके से आप दही को ज़रूर जमा कर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। आपको अगर मेरी रेसिपी की वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए हमने उसको इस तरीके से चम्मच से कट करके बताया था, इसको हम स्टील वाले जो बर्तन में है, इसको हम चाकू से कट करके दही को बता रहे हैं। तो देखिए, ये दही भी हमारा बहुत अच्छा जमकर तैयार हुआ है। इस दही को हमने चाकू से कट करा करा है और इसको हम देखिए इस तरीके से, जिस तरीके से हम मिठाई के टुकड़े को, बर्फ़ी को उठाते हैं, इसी तरीके से हमने दही को अपनी चम्मच में उठा लिया है। तो देखिए हमारा दही कितना अच्छा मलाईदार बनकर तैयार हुआ है। आपसे रिक्वेस्ट है, आप एक बार ज़रूर इस तरीके से दही बनाइए तो आपका दही बिल्कुल भी नहीं बचेगा। अब मैं आपको जैसलमेर की लस्सी बनानी बताती हूँ। लस्सी इसी दही से बनती है। जो गाढ़ा दही होता है तभी लस्सी का टेस्ट आता है। हमने इसमें दही डाल दिया है पूरा और इसमें हम पाँच से छः चम्मच चीनी डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी डाल सकते हैं। इसमें कुछ बर्फ़ के टुकड़े डाल दिए हैं और इसको हम हाथ की जो बिलोनी होती है लकड़ी की, उससे हम इसको बिलोएंगे। मिक्सी में बिल्कुल भी नहीं चलाएंगे और कांच के गिलासों में हम इसको सर्व करेंगे। तो देखिए हमने जब गिलास में अपना दही डाला तो आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा हमारा दही जमकर तैयार हुआ है। अब इसके ऊपर हमने दही में जो ऊपर मलाई पड़ी थी वो लगा देंगे, जिससे हमारा जो लस्सी है वो बहुत अच्छी दिखाई देगी। और इसके ऊपर हम थोड़ी सी खसखस की शरबत डाल देंगे। आपके पास अगर रूह अफ़ज़ा है तो आप रूह अफ़ज़ा डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसके ऊपर खसखस की शरबत डाली है और कुछ ड्राई फ्रूट की कतरन डाली है और कुछ इसके ऊपर मैंने टूटी फूटी जो होती है वो लगा दी है, जिससे हमारा जो लस्सी का गिलास है देखने में बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रहा है। तो आप एक बार इसको ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपने मेरी वीडियो को पूरा वॉच करा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस पूरी गर्मी में आप इसी तरीके से दही जमाइए और ठंडी ठंडी लस्सी का मज़ा लीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी नई वीडियो के साथ।